मरकर भी दे गया तीन लोगों को नई जिंदगी, एक किडनी और लिवर जयपुर के SMS तो दूसरी जोधपुर AIIMS भेजी गई। राजस्थान न्यूज़ 18 फरवरी को भूरिया को घर की छत से गिरने के बाद लगी चोटों के बाद इलाज के लिए अस्पताल लाया गया था। 24 फरवरी को इलाज के दौरान उन्हें ब्रेन डेड घोषित कर दिया गया। राजस्थान के झालावाड़ में इलाज के दौरान ब्रेन डेड घोषित 50 साल का शख्स तीन लोगों को नई जिंदगी दे गया। उसके दान किए गए अंग जयपुर और जोधपुर के अस्पतालों में भर्ती तीन मरीजों को प्रत्यारोपित किए गए। इसके साथ ही झालावाड़ सरकारी अस्पताल और मेडिकल कॉलेज राज्य का पहला ऑर्गन रिट्रीवल सेंटर बन गया है। मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल डॉक्टर शिव भगवान शर्मा ने बताया कि 18 फरवरी को भूरिया को घर की छत से गिरने के बाद लगी चोटों के बाद इलाज के लिए अस्पताल लाया गया था। 24 फरवरी को इलाज के दौरान उन्हें ब्रेन डेड घोषित कर दिया गया, जिसके बाद झालावाड़ के मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी सीएमएचओ डॉक्टर साजिद खान और मेडिकल कॉलेज प्रशासन ने मामले की जानकारी राज्य सरकार को दी। राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री गजेंद्र सिंह और अतिरिक्त मुख्य सचिव स्वास्थ्य शुभ्रा सिंह ने अस्पताल प्रशासन को निर्देश दिया कि वह परिवार को अंग दान के लिए सहमति देने के लिए परामर्श दें। डॉक्टर शर्मा ने न्यूज़ एजेंसी को बताया कि अपने पति के लिवर और किडनी दान के लिए सहमति देने पर भूरिया की पत्नी से सहमति ली गई। शनिवार को मेडिकल कॉलेज को ऑर्गन रिट्रीवल के लिए एक प्रमाण पत्र जारी किया गया और रविवार को ब्रेन डेड व्यक्ति से दो किडनी, लिवर और कॉर्निया निकाला गया। एक किडनी और लिवर सवाई जयपुर के मान सिंह अस्पताल और दूसरी किडनी जोधपुर AIIMS को आवंटित की गई। झालावाड़ सीएमएचओ डॉक्टर खान ने बताया कि इन अंगों को जरूरतमंद मरीजों तक तत्काल पहुंचाने के लिए यातायात पुलिस के समन्वय से एक ग्रीन कॉरिडोर बनाया गया और रविवार को अंगों को चार एंबुलेंस द्वारा जयपुर और जोधपुर भेजा गया। दो अस्पतालों में तीन मरीजों को अंग प्रत्यारोपित किए गए हैं।